नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज हम लोग explain करने वाले हैं ऐसे मूवी के बारे में जिसमें देखेंगे कि एक ही झटके में पूरा दुनिया में सारे लोग ख़त्म हो गए थे, सिर्फ बची थी एक लड़की और उसका student, जो दोनों मिलकर फिर जनसंख्या बढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। video start होती है और हम डीडे नाम के एक बच्चे को देखते हैं जो एक मैकेनिक के साथ अभी गाड़ी ठीक कर रहा होता है। तभी यहाँ के रेडियो बजने लगता है और रेडियो पर खबर आ रही होती है कि धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है, जिससे पूरी दुनिया में इमरजेंसी आ चुकी है। तभी यहाँ का मैकेनिक आकर रेडियो को बंद कर देता है और कहता है कि सब कुछ बकवास है, अगर इतना सब कुछ होने वाला है मतलब यहाँ पर एलियंस आने वाले हैं। तभी हम एल्बा नाम की एक लड़की को देखते हैं जो ट्रैवल करके जा रही है अपने पिता से मिलने के लिए, जिसका नाम है दारा। जैसे ही वो अपने पिता के लोकेशन पर पहुंचती है, वह अपना फ़ोन निकालकर सारी चीज़ों को रिकॉर्ड करने लगती है। उसके पिता अभी एक गुफा के अंदर रह रहे हैं, जहां वो गुफा के अंदर दाखिल होती है तब वो देखती है कि यहाँ का मौसम बहुत ही ठंडा है। तभी उसके सामने उसके पिता आते हैं। एल्बा पूछने लगती है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। वो बताते हैं कि बहुत बड़ा डिसास्टर आने वाला है, धीरे-धीरे करके यहाँ का तापमान बदलते जा रहा है, यानी कि यहाँ की प्रकृति हमसे कुछ कहना चाहती है, हम कुछ गलत कर रहे हैं, इसलिए अब प्रकृति हमारे साथ गलत करेगी। एल्बा और डिटेल में बताने के लिए कहती है तो वो उसके पिता सारी चीज़ें बताने लगते हैं कि अब तक उन्होंने क्या research किया है। बात करने के बाद एल्बा आती है शहर में, तब उनकी मुलाकात होती है डीडे की मॉम से, जो उसे बताती है कि डीडे बहुत ही अच्छा लिसनर है और वह बहुत ही जल्दी अंग्रेजी सीख जाएगा। उसी बीच में वहाँ पे तीन लड़के आते हैं जो बहुत ही ज़्यादा मस्ती करने लगते हैं। तभी डीडे की माँ उनको डांट के वहाँ से भगा देती है, लेकिन वह लड़के भागते हुए बोलते हैं कि वह लोग ज़रूर आएंगे वापस डीडे से बदला लेने के लिए। अब हम देखते हैं कि एल्बा भी अब अपने घर वापस आ जाती है और वह वापस आके देखती है कि उसके पिता यहाँ से जाने की तैयारी कर रहे हैं और वह जाते हुए कहते हैं कि मैं बेसोलिना जा रहा हूँ। एल्बा उसे रोकने की कोशिश करती है लेकिन वह नहीं मानते हैं और निकल जाते हैं। यहाँ से अब एल्बा भी आने लगती है शहर की तरफ। तभी हम देखते हैं कि वह डीडे को देख लेती है। उन शैतान बच्चों ने उसे पकड़ लिया था और उसे उठा के लेक में फेंकने वाले होते हैं। एल्बा उन्हें रोकने के लिए, मगर वो बच्चे डीडे को पानी में फेंक देते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। तब एल्बा पानी में कूद जाती है ताकि वो डीडे को बचा सके। डीडे डूबते जा रहा था और एल्बा उसके नीचे जाने लगती है। तभी एक बहुत सी तेज बिजली कड़कती है जिसे लोग रेड स्टॉर्म कहते हैं। इस बिजली के झटके पानी में भी महसूस होने लगता है, मगर एल्बा और डीडे पानी में बहुत नीचे होते हैं, इसलिए इन पर कोई भी असर नहीं होता है। थोड़ी देर के बाद एल्बा डीडे को लेकर ऊपर आती है। तब वह देखती है कि यहाँ का पूरा माहौल बदल चुका है, इस तूफान ने लगभग सारी चीज़ों को समाप्त कर दिया है। एल्बा होश में लाती है डीडे को और ये लोग देखते हैं कि अभी भी बिजली कड़क रही है। आगे बढ़ने लगते हैं और ये लोग शहर की तरफ अंदर जाने लगते हैं। अब इन्हें एहसास होता है कि पूरा का पूरा शहर तबाह हो चुका है, सारे के सारे इंसान मर चुके हैं, सारे के सारे घर भी नष्ट हो गए हैं। डीडे अपनी माँ को ढूंढना चाहता है, वो भागते हुए जाता है अपने घर के पास। तभी वह देखता है कि उसकी माँ की लाश पड़ी है। वो लाश की तरफ भागता है, तभी एल्बा उसे रोक लेती है क्योंकि ये घर ब्लास्ट होने वाला है। जैसे ही वह डीडे को पीछे खींचती है, पूरा का पूरा घर ब्लास्ट हो जाता है। एल्बा जानती है कि यहाँ अब कुछ नहीं बचा है। वो डीडे को वापस लेकर आने लगती है गुफा में, जहाँ पर उसके पिता research किया करते थे। बहुत देर के बाद वो लोग चले आते हैं गुफा के अंदर। तब एल्बा सारी चीज़ों को बाहर से निकालती है और कुछ कपड़े और कंबल दे देती है डीडे को ताकि वो आराम कर सके। सुबह होते ही ये दोनों फिर से चलना शुरू कर देते हैं। अब एल्बा आती है अपने घर पर। यहाँ आते ही देखती है कि उसका भी घर तबाह हो चुका है। वो चली जाती है फार्म हाउस में और वह अपना फ़ोन निकाल करके अपने पिता को कांटेक्ट करने की कोशिश करती है। अगर उसका फ़ोन नहीं काम कर रहा था तब वो डीडे को कहती है रेडियो चेक करने को और ख़ुद लैपटॉप चेक करने लगती है तो लैपटॉप भी चार्ज नहीं होता है। वो सोलर चार्जर से अपने फ़ोन को चार्ज करती है और कॉल करना शुरू कर देती है अपने पिता को, लेकिन दारा फ़ोन नहीं उठा रहा था। तब एल्बा को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अब कैसे भी करके वो लोग ढूंढना चाहते थे और पता लगाना चाहते थे यहाँ पर कोई और भी ज़िंदा बच्चा है या नहीं। वो पूरा शहर घूमने लगते हैं और उन्हें कोई भी नज़र नहीं आता है। तभी डीडे एक पुलिस वाले गाड़ी के पास जाता है और वहाँ से एक बंदूक को बाहर निकालता है। जैसे ही एल्बा इस चीज़ को देखती है वो उसे रोक देती है और वो बताती है कि अब हम बेसोलीना जा रहे हैं, हमें कैसे भी यहाँ से निकलना पड़ेगा। एल्बा की नज़र पड़ती है एक स्कूटर पर, वो बैठ जाती है और स्टार्ट करने की कोशिश करती है। जब स्कूटर स्टार्ट नहीं होता है तब डीडे पीछे से धक्का लगाने लगता है। तब स्कूटर जाके टकरा जाता है एक पत्थर से और एल्बा नीचे गिर जाती है। नीचे गिरते समय एक मेटल से जख्म हो जाती है उसके पेट पर। तब इसे ना चाहते हुए भी घर वापस आना पड़ता है। एल्बा जख्मों को साफ करती है और फ़ोन में रिकॉर्ड करने लगती है कि उसके साथ क्या हुआ है। वो अपने पिता की पूरी डायरी को देखती है और डायरी पढ़ने के बाद उसे एहसास होता है कि उसके पिता बिल्कुल सच बोल रहे थे कि प्रकृति हमें कोई संदेश देना चाहती है। वो फ़ोन में सारी बातों को रिकॉर्ड करती है और वो कहती है कि वो बहुत ही हेल्पलेस है। पहले अगर कुछ भी होता था तो लोग मदद के लिए आते थे, अब कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आने वाला है। कहने के बाद वह सो जाती है। रात में डीडे आता है उसको देखने के लिए। वो देखता है कि धीरे धीरे हालत और भी ख़राब हो रही है एल्बा की। वो उससे बात करने की कोशिश करता है पर एल्बा जवाब नहीं देती है। तब उसे उसके जख्मों को देख लेता है और देखते ही उसे पता लग जाता है कि एल्बा को इन्फेक्शन हो गया। तब एल्बा कहती है कि मुझे एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत है। तब डीडे कहता है कि मैं लेने जा रहा हूँ, मगर एल्बा उसे रोक देती है, कहती है कि बाहर बहुत खतरा है, तुम्हें नहीं जाना चाहिए, मैं सुबह सुबह चली जाऊँगी। इतना कहने के बाद वो सो जाती है। तब डीडे अकेले ही निकल जाता है। बाहर आने के बाद उसे भी डर लगता है, वो कभी भी अकेले रात में बाहर नहीं निकलता था, लेकिन एल्बा की जान बचाने के लिए उसे बाहर जाना पड़ेगा। वो हिम्मत जुटाता है और चला जाता है। सुबह सुबह वो दवाई भी लेकर आ जाता है और एल्बा को सुबह ही वो दवाई दे देता है। उसके जख्मों पर मरहम लगाता है और बाहर आकर अपने पुराने घर को देखता है जहां पर उसकी माँ रहती थी। फिर चला जाता है गैराज में उस ट्रैक्टर को देखने के लिए जिसे वो लोग ठीक करने की कोशिश कर रहे थे। तब भी एल्बा की आँख खुलती है, वो देखती है कि उसका जख्म ठीक हो गया है और जैसे ही डीडे की इस चीज़ को देखती है वो एल्बा को गले लगा लेती है और बहुत ही खुश हो जाती है। एल्बा ठीक हो गई है। तब एल्बा उसे कहती है कि क्या मेरे जख्म पूरे तरह से ठीक हो गया है? तब डीडे देखकर कहता है कि हाँ, लेकिन लेकिन अब वहाँ एक स्कार है। एल्बा कहती है मुझे स्कार अच्छे लगते हैं। अब रात होती है और एल्बा फिर से रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देती है और बताती है उसके साथ क्या हो रहा है, उसे कैसे भी बेसोलिना जाना है। तभी सुबह हो जाती है। सुबह सुबह जब डीडे उठता है तो वह देखता है कि एल्बा गायब है। तभी उसकी नज़र पड़ती है बेडशीट पर, देखता है कि बेडशीट पर खून लगा हुआ है और वह डर जाता है। उसे लगता है कि एल्बा के साथ कुछ गलत हुआ है। वह साइकिल उठाकर चारों तरफ एल्बा को ढूंढने लगता है। थोड़ी देर के बाद उसे एल्बा नज़र आ जाती है। वो उससे पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? तब एल्बा कहती है कि हाँ, मुझे क्या हुआ है। तभी उसकी नज़र पड़ती है एल्बा के थाइस पर। वो देखता है कि वहाँ पर खून लगा हुआ है। वो समझ नहीं पाता है कि तुम ठीक नहीं हो, तुम्हारे पैरों पर खून लगा हुआ है। एल्बा कहती है क्योंकि मेरे पीरियड चल रहे हैं। डीडे को कुछ समझ नहीं आता है। तभी एल्बा उसे सब बताती है। तब डीडे कहता है कि मतलब तुम बच्चे पैदा करने के लिए तैयार हो? तभी एल्बा हाँ कहती है। अब डीडे पूछता है कि क्या तुम्हें बच्चे चाहिए? ये सुनकर एल्बा बात को घुमा देती है और उसके साथ पानी से खेलने लगती है। डीडे उसकी छाती को छूने की कोशिश करता है, लेकिन एल्बा उसे रोककर कहती है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। ये लोग वापस चले आते हैं। समय ऐसे ही बीतने लगता है। कुछ दिनों के बाद हम डीडे को देखते हैं जिसके हाथ में बंदूक है। वो बंदूक चलाने की प्रैक्टिस कर रहा है। जैसे ही एल्बा इन आवाज़ों को सुनती है वो भागते हुए आती है उसके पास और कहती है तुम्हें ये बंदूक कहाँ से मिला? डीडे कहता है पुलिस वालों की कार से। वो कहती है कि इसे ले जाकर वापस रख दो। डीडे कहता है कि नहीं, मुझे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि अब मैं घर का मर्द हूँ, मुझे तुम्हारी रक्षा करना है। एल्बा कहती है कि ये सब कुछ बकवास है, तुम्हें बंदूक की ज़रूरत नहीं है। मगर डीडे नहीं मानता है, वो चला जाता है अपने हाथ में बंदूक लेकर। देखते ही देखते तीन महीने का वक्त गुजर जाता है और एल्बा समझ चुकी है कि उसकी मदद के लिए कोई नहीं आने वाला है। इन दोनों को अपने देखभाल खुद ही करनी पड़ेगी। वो अपने पिता के सर्वाइवल गाइड को पढ़ती है, कैसे उसे पौधे उगाने हैं और कैसे बाकी चीज़ों को संभालने हैं। यहाँ पर सबकी जानकारी है। ये लोग अब आराम से यहाँ पर रह रहे हैं। एल्बा सारी चीज़ों को अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करती है, जो भी उसके साथ होता है। समय ऐसे ही बीतने लगता है और देखते ही देखते कई सालों का वक्त बीत जाता है। अब डीडे को देखते हैं जो कि जवान हो चुका है और और भी अट्रैक्टिव है। जब भी एल्बा उसे देखती है उसे आकर्षण महसूस होता है, लेकिन वो इस फीलिंग को डिनाई करती है। वह कभी भी अपने मन में नहीं आने देती है कि वह आकर्षित हो रही है। एक दिन एल्बा नीचे होती है और डीडे छत पर होता है। वो अपने दूरबीन से अगल बगल पे देख रहा होता है। तभी एल्बा कपड़े बदलने लगती है और डीडे एल्बा के शरीर को देख लेता है। उसे बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करता है, लेकिन उसे आइडिया नहीं होता है कि यह आकर्षण है क्या। अब हम देखते हैं कि वो दोनों पास होते हैं, तभी डीडे किस कर लेता है एल्बा को और वहाँ से भाग जाता है। एल्बा मुस्कुराती है और रात होते होते यहाँ पर बहुत तेज तूफान चलने लगता है। इसके कारण पूरा गार्डन बर्बाद हो जाता है। एल्बा बाहर गार्डन को ठीक करने आती है, तब उसके साथ डीडे भी आता है। थोड़ी देर के बाद इन्हें महसूस होता है कि इनका पूरा का पूरा गार्डन तबाह हो चुका है। एल्बा कहती है हम सुबह होते होते यहाँ से निकल जाएंगे बार्सिलोना के लिए। सुबह होने के बाद वो फ़ोन में सारी बातें रिकॉर्ड करती है। तभी डीडे यहाँ पर ट्रैक्टर को लेकर आ जाता है जिसे अब उसने ठीक कर लिया था। एल्बा इस चीज़ को देख के बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और डीडे को गले लगा लेती है। दोनों ट्रैक्टर पर बैठते हैं और निकल पड़ते हैं बार्सिलोना के लिए। कुछ दिन ट्रैवल करने के बाद ये लोग बार्सिलोना पहुंच जाते हैं। यहाँ आते ही डीडे ज़ोर ज़ोर से हॉर्न बजाने लगता है और एल्बा बार बार अपने पिता को कॉल करती है। वो कहीं भी हो तो इनकी आवाज़ सुन ले, लेकिन दारा अपने फ़ोन नहीं उठाता है। तब वह निराश हो जाती है। एल्बा इस बात को एक्सेप्ट कर लेती है कि अब उसके पिता जिंदा नहीं हैं, उसे और उन्हें ढूंढना नहीं चाहिए। डीडे उसे समझाता है और कहता है कि इतनी जल्दी हमें हार नहीं माननी चाहिए, हम उन्हें ढूंढते रहेंगे। फिर ऐसे ही ये लोग पूरे शहर में घूमते रहते हैं। थोड़ी देर के बाद ये लोग आते हैं बेसोलिना के स्टेडियम में और अंदर दाखिल हो जाते हैं। डीडे पूरे स्टेडियम को देखता है जो अब पूरे तरीके से तबाह हो चुका था। वो फुटबॉल निकाल कर खेलने लगता है। तब एल्बा ऑडियंस में बैठकर उसके लिए चीयर करने लगती है। डीडे अपने पहले गोल को मारने जाता है। तब एल्बा कहती है कि मैं इस चीज़ को रिकॉर्ड करूंगी। तो जैसे ही गोल मारता है एल्बा रिकॉर्ड कर लेती है और डीडे सेलिब्रेट करने लगता है अपने टी शर्ट को ऊपर करके। तब एल्बा बड़े ही ध्यान से उसकी बॉडी को देखती है और आकर्षित होने लगती है। एक वक्त के बाद उसका फ़ोन नीचे गिर जाता है और ये दोनों करीब आने लगते हैं, लेकिन इनके बीच कुछ हो पाता उससे पहले एल्बा दोबारा इंस्ट्रक्टर फ़ोन उठा करके ये लोग वापस आ जाते हैं। रात होने के बाद ये दोनों बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड हो रहे होते हैं। तब एल्बा बात करने की कोशिश करती है, डीडे को कहती है कि मुझे पता है ये फीलिंग क्या है और इसे जितना जल्दी हम लोग एक्सेप्ट कर ले वो हमारे लिए अच्छा होगा। या कहने के बाद डीडे को एल्बा किस करती है और ये दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। इंटीमेट होने के बाद इनकी ज़िंदगी बदल जाती है। अब ये हमेशा खुश रहने लगते हैं और एक साथ रहने लगते हैं। जैसे जैसे समय बीतने लगता है ये लोग समुद्र के किनारे एक घर बनाते हैं और ज़रूरत की सारी चीज़ों को इकट्ठा करने लगते हैं। अब एल्बा एक दिन डीडे को बताती है कि वो माँ बनने वाली है। तब डीडे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। तभी एल्बा लाइब्रेरी से सारी किताबें लाती है ताकि उसे पता चल सके कि डिलीवरी कैसे करना है और बच्चे को ध्यान कैसे रखना है। डीडे एक एक करके खिलौना लाता है अपने होने वाले बच्चे के लिए। एक रात जब एल्बा अपने पिता के नोट्स को देख रही होती है तभी उसके पेट में दर्द महसूस होने लगता है। एल्बा डीडे के पास आती है और बताती है कि मेरा लीवर पेन शुरू हो गया है। तब डीडे भी तैयार हो जाता है, वो उसे आराम से लिटा देता है और ये दोनों मिलकर बच्चे को डिलीवरी कराते हैं। एल्बा बेटे को जन्म देती है जिसका नाम ये लोग काई रखते हैं। इसके पैदा होने के बाद ये लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। दिन रात ये लोग उसके साथ ही रहते हैं और ध्यान रखते हैं। तभी एक दिन एल्बा समुद्र में एक बोट को देखती है। बोट देखकर वो चिल्लाने लगती है। उसे लगता है शायद समुद्र में कोई है। तभी डीडे को बुलाती है, लेकिन समुद्र की तरफ देखने के बाद डीडे कहता है कि हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, हम कंप्लीट हैं दोनों एक साथ। मगर एल्बा नहीं मानती है। उसे लगता है कि शायद बोट में उसके पिता हैं। तभी उसकी नज़र पड़ती है समुद्र के किनारे, वो एक आदमी को देखती है। उसे लगता है कि यह दारा है। भागती हुई जाती है उस आदमी के पास, मगर यह दारा नहीं होता है। फिर भी ये लोग उसे उठाकर ले आते हैं घर पर। थोड़े समय के बाद इस आदमी को होश आ जाता है। इसका नाम है सरगी। सरगी बात करता है इन दोनों से, कहता है कि मैं तुम लोगों को देखने के बाद बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। मुझे लग रहा था कि सिर्फ मैं अकेले इंसान ज़िंदा बचा हूँ। मैं एक आइलैंड पर रहता हूँ। जब भी मौका मिलता है तो मैं बोट को लेकर के लोगों को ढूंढने के लिए निकल जाता हूँ। आज मेरा ढूंढना सफल हो गया है, मैं अब अपने बोट पर वापस जा सकता हूँ। इन बातों को सुनकर एल्बा कहती है कि तुम हमारे साथ रह सकते हो, लेकिन डीडे को यह बात अच्छी नहीं लगती है। वो कुछ भी नहीं बोलता। सरंगी भी ये बात समझ जाता है कि वह कहता है कि मैं वोट पर ही ठीक हूँ, यहाँ से जा रहा हूँ। लेकिन जाते समय वो इन दोनों से कहता है कि मैं कितने समय से किसी इंसान को गले नहीं मिला हूँ, क्या तुम दोनों से गले मिल सकता हूँ। तब ये लोग उससे गले मिलते हैं और गले मिलते समय वो फूट फूट कर रोने लगता है। तब ये लोग उसे यहाँ पर रख लेते हैं और इन्हें तरह तरह की चीज़ें सिखाता है, क्योंकि सरंगी को सर्वाइविंग स्किल बहुत ही अच्छा है। डीडे उससे बहुत सारी चीज़ें सीखता है, लेकिन जब भी संगी एल्बा के करीब आता है डीडे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। एक दिन जब एल्बा अपनी बच्ची को दूध पिला रही होती है, सरगी उसे छुप कर देख रहा होता है। डीडे उसे जाकर पूछता है कि तुम ये क्या कर रहे हो। सरगी कहता है कि बस मैं एल्बा को ऑब्जर्व कर रहा था, मैं उसके लिए हनी लेकर आया हूँ। वो बच्चे को दिन भर दूध पिलाती है, इससे उसे बहुत दर्द होता होगा, हनी उसके लिए अच्छा है। वो एल्बा को हनी दे देता है, तब एल्बा उसे शुक्रिया अदा करती है। लेकिन डीडे बहुत ही गुस्से में है और वो कहता है तुम्हारा बोट अब तैयार हो चुका है, तुम चाहो तो यहाँ से जा सकते हो। यह बात सरगी को अच्छा नहीं लगता है, फिर भी वह कहता है कि मैं जा रहा हूँ। तब एल्बा उसे रोकने की कोशिश करती है। सरगी कहता है कि मैं चाहता हूँ तुम लोग मेरे बोट पर चलो, ये मेरी तरफ से शुक्रिया अदा होगा तुम लोगों के लिए। तुम लोग ने अपने घर पर मुझे इतने दिन रखा, मैं तुम्हें बोट पर रखना चाहता हूँ, तुम्हें बहुत मज़ा आएगा। तब एल्बा मान जाती है। ये दोनों बोट पर चले जाते हैं पार्टी करने के लिए। सरगी कहता है कि रात में यहाँ पर रुक जाओ, मेरे पास तुम लोगों के लिए कुछ सरप्राइज है। डीडे को ये बात अच्छी नहीं लगती है, फिर भी वो एल्बा के लिए रुक जाता है। रात होते ही सरगी एक फिल्म चलाता है। फिल्म देखने के बाद एल्बा बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। बहुत सालों के बाद उसने फिल्म देखी है। फिल्म देखते देखते ये लोग सो जाते हैं। सुबह सुबह सबसे पहले डीडे की आँख खुलती है। वो देखता है कि घर से वो लोग बहुत ही दूर आ गए हैं। वो समझ जाता है कि सरगी के साथ घपला करने की कोशिश कर रहा है। वो एल्बा को उठाने जाता है, तभी सरगी हमला करता है उसके सर पर और डीडे को नीचे गिरा देता है समुद्र में। यह आवाज़ सुनने के बाद एल्बा भी जाग जाती है और देखती है कि डीडे पानी में गिरा है, तो वो भी उसके पीछे कूद जाती है उसे बचाने के लिए। थोड़ी देर के बाद वो उसे पानी से ऊपर लेकर आती है। तब वह देखती है कि सरगी यहाँ से जा चुका है काई को लेकर। ये दोनों घर वापस चले जाते हैं, लेकिन अब बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है। इन लोगों ने अपने बच्चे को खो दिया है। इन्हें ये बात भी पता नहीं है कि सरगी उनके बच्चे को लेकर कहाँ गया होगा। अब ये लोग पता लगाना शुरू कर देते हैं कि आखिर सरगी कौन से आइलैंड पर रहता है। उनके पास एक ख़राब बोट पड़ी हुई थी। डीडे उसे किसी तरह से ठीक करता है और उस आदमी को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, पर इनको पता नहीं होता है कि जाना कहाँ है। तभी एल्बा को याद आता है कि आदमी अपने साथ शहद लेकर आया था। ये लोग ऐसे आइलैंड के बारे में पता लगाने की कोशिश करने लगते हैं जहाँ पर ज़्यादा शहद होती है। ये सारे बुक्स को पढ़ने लगते हैं और फाइनली इन्हें पता लग जाता है कि आइलैंड के बारे में। तब अपने बच्चे को वापस लाने के लिए ये लोग निकल जाते हैं। बहुत दिन के बाद ये लोग पहुंचते हैं आइलैंड पर। डीडे अपने साथ एक बंदूक लेकर आया है। आइलैंड में दाखिल होते ही इन्हें काई के रोने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। तब ये दोनों दौड़ने लगते हैं। नज़दीक आकर के ये दोनों रुक जाते हैं और देखने लगते हैं इनका बच्चा कहाँ पर होगा। तभी इनकी नज़र पड़ती है सरगी पर। एल्बा बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है और वो डीडे को कहती है कि इसे मार दो। डीडे कहता है मुझे लगता है यहाँ पे और भी आदमी हैं या अकेले नहीं है, अगर इसे मार दिया तो खतरा बढ़ जाएगा, पहले हमें सारी चीज़ें देखनी चाहिए। वो लोग देखते हैं कि सरगी जा रहा है अपने फार्म की तरफ। डीडे कहता है कि मैं सरगी के पीछे जाता हूँ। वो एल्बा को भेज देता है काई के पास। एल्बा पहुँचती है जैसे ही काई के पास, वो देखता है कि उसे पिंजरे में बंद करके रखा है। वो पिंजरा तोड़ने की कोशिश करती है लेकिन तोड़ नहीं पाती है। वो अगल-बगल में चाबी ढूंढने लगती है। दूसरी तरफ डीडे ऐसे ही खड़ा रहता है। तब उसके पास एल्बा आती है और कहती है हमारे बच्चे को उसने पिंजरे में बंद करके रखा है। डीडे कहता है कि ये बंदूक लेकर के तुम यहाँ पर खड़ी रहो और ध्यान रखो सरगी का, मैं जाता हूँ काई के पास उसे निकालने के लिए। वो वापस चला आता है। बहुत देर तक यहाँ पर खड़ी रहती है एल्बा, लेकिन जब उसे काई के रोने की आवाज़ सुनाई नहीं पड़ती है तब वो वापस मुड़ जाती है। इसी समय सरगी उसे पकड़ लेता है। तब यहाँ पर डीडे आता है। वो देखता है कि सरगी ने बंदूक तान के रखा है एल्बा पर। सरगी जैसा कहता है अब एल्बा वैसे ही करती है। सरगी इन दोनों को बांध देता है। वो डीडे को कहता है मैं तुम लोग के साथ अच्छे से रहना चाहता था, लेकिन तुमने कुछ ऐसा कह दिया था जिससे मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। एल्बा कहती है कि अगर तुम मेरे बच्चे को मेरे हवाले कर दो तब हम लोग एक साथ रह सकते हैं। सरगी रुक जाता है और एल्बा को आज़ाद कर देता है। एल्बा को लेकर वो नीचे आता है और एल्बा से कहता है कि तुम्हें बार बार बच्चे को रुलाना पड़ेगा, जब भी मैं कहूँ तब बच्चे को रुलाना पड़ेगा, क्योंकि बच्चे के रोते हुए आवाज़ सुन के मुझे बहुत ही अच्छा और सुकून लगता है। इतना कहते ही वह चाबी दे देता है एल्बा को। तब वह काई को दूध पिलाने लगती है। सरगी घूर कर देखने लगता है। एल्बा को यह बात बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तब सरगी चला आता है ऊपर। तभी एल्बा काई को लेकर वहां से भागने लगती है। सरगी इस चीज़ को देख लेता है मगर वह एल्बा के पीछे नहीं भागता, टॉर्चर करना शुरू कर देता है डीडे को। तब एल्बा रुक जाती है। दूसरी तरफ डीडे बेहोश हो जाता है। तब सरगी आता है एल्बा के पीछे। उसे जल्दी ही बच्चे की रोने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। वो आवाज़ की तरफ भागता है। जब वो आवाज़ के पास पहुंचता है तब देखता है कि एल्बा ने उसे उसे चकमा दिया है। उसने मोबाइल में रिकॉर्डिंग बजा करके रखी थी। सरगी भाग के वापस आने लगता है। तभी हम एल्बा को देखते हैं जो डीडे के पास वापस आ चुकी है और उसे छुड़ाने की कोशिश कर रही है। तभी डीडे कहता है कि चाकू मुझे दो। तभी वहाँ पर सरगी आ जाता है। एल्बा उससे कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी। लेकिन अब सरगी बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है। वह एल्बा को कहता है कि तुमने मुझे धोखा दिया है। इतना कहते ही वह उसके पैर पे गोली मार देता है। तब तक डीडे ने अपने आप को आज़ाद करा लिया होता है। वह पीछे से आकर के स्टेप कर देता है सरगी को। तब सरगी उससे लड़ने लगता है। एल्बा बंदूक उठा करके धमकी देती है सरगी को, मगर सरगी उसे धक्का देकर नीचे गिरा देता है। या दोनों ऐसे ही लड़ते रहते हैं। थोड़ी देर के बाद डीडे एक औजार से हमला करता है सरगी पर, तब सरगी उसे गोली मार देता है, लेकिन सरगी भी घायल हो गया था। डीडे ने उसे इतनी ज़ोर से मारा कि सरगी की मौत हो जाती है, मगर डीडे को भी गोली लगी हुई है। वो घायल हालत में जाता है काई के पास और उसे आखिरी बार गले लगाता है। तभी यहाँ पर एल्बा आ जाती है और डीडे गिर जाता है नीचे। एल्बा उसे संभालने की कोशिश करती है, लेकिन डीडे अपना दम तोड़ देता है। तब एल्बा फूट फूट कर रोने लगती है। जैसे ही रात होता है, एल्बा डीडे की लाश समुद्र में बहा देती है और अपने बच्चे को लेकर के वापस आ जाती है। ऐसे ही समय बीतने लगता है। फिर हमारे सामने कई साल बाद का दृश्य आता है। हम काई को देखते हैं जो बड़ा हो गया है, वो अपने पूरे घर में फुटबॉल खेलते नजर आता है। तब एल्बा उसके पास आती है और फ़ोन में उसके पिता की वीडियो को दिखाती है। अपने पिता को देख के काई बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। फिर इसी के साथ फिल्म यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, आपको ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा प्लीज़ comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और बेल नोटिफिकेशन अभी तक आपने प्रेस नहीं किया है तो करके रखें ताकि मेरे आने वाले सब video का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। तब तक के लिए thank you and take care.